दूसरे चरण के चुनाव की तैयारी हो चुकी है। इस बार बालूरघाट से उम्मीदवार फिर एक बार हैं पश्चिम बंगाल बीजेपी के अध्यक्ष और सांसद सुकांत मजूमदार जी। क्या है इस बार उत्साह, क्योंकि जिस तरह से राजनीति बढ़ रही है, क्या ये अब वापस धर्म की राजनीति आ गई है कि बीजेपी को हिंदू मुसलमान ही करना पड़ रहा है?
देखिए, हम तो हिंदू मुसलमान नहीं मानते, नहीं करते, स्पेशली करते हैं हमारे ऑपोजिशन। अभी राजनीति में मोदी जी ने क्या बोला कि आगे आने वाले पाँच साल में, पाँच साल तक हम लोगों को फ्री में राशन देंगे। तो किसको देंगे? हिंदू को भी देंगे, मुस्लिम को भी देंगे। अलग से हमने कोई डिमार्केशन नहीं किया था। लेकिन हमारे जो अपोजिशन है वो बोल रहे हैं कि एस सी एस टी का रिजर्वेशन घटा के फिफ्टीन परसेंट रिजर्वेशन हम माइनॉरिटीज को दे देंगे। तो ये जो अप्रोच है अपीजमेंट पॉलिटिक्स का, अपीजमेंट पॉलिटिक्स नहीं चल सकता।
प्रधानमंत्री ने तो कहा कि मुसलमान घुसपैठिए हैं। प्रधानमंत्री ने कई ऐसे आरोप लगाए, कई ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया कांग्रेस विरोधी भाषण में।
देखिए, रोहिंग्या तो यहाँ पे घुसपैठिए है, उनको तो हम नहीं रख सकते। अगर सबको रखना है आपको तो कांग्रेस लीडर्स भी अपना दरवाजा खोल दे, जो गरीब है उनके घर में घुस के रहेंगे, वो राजी होंगे क्या? तब तो राजी नहीं होते। तो आप देश भी घर के जैसा है, आप यहाँ पे सबको एकोमोडेट नहीं कर सकते। जो रिफ्यूजीज है उनको हम कर सकते हैं, लेकिन जो उधर म्यांमार से आया है रोहिंग्या, उनको हम क्यों करें? ये तो ये पॉसिबल भी नहीं है। भारत के इकोनॉमी के ऊपर प्रेशर आएगा एक्स्ट्रा।
सैम पित्रोदा ने बयान दिया है ये कहते हुए कि जो टैक्स स्ट्रक्चर है वो एनालाइज किया जाएगा और दोबारा उस पर विचार करके उसे लागू भी किया जाएगा जब वो जीत जाएंगे कांग्रेस चुनाव।
देखिए, कांग्रेस इंडी गठबंधन जो है, ये इंडी गठबंधन का टारगेट यही है कि भारतवर्ष को एक कम्युनिस्ट कंट्री जैसा बनाना चाहते हैं। और उसमें सैम पित्रोदा ने जो बताया, जो मुझे जानकारी है कि उन्होंने बोला कि सबका संपत्ति स्क्रूटिनाइज किया जाएगा, किसके पास कितना संपत्ति है, और उसके बाद वो देश को देना पड़ेगा और वो उसमें उसको लेके उसके बाद माइनॉरिटीज को बांट देंगे। ये जो मानसिकता है, ये अपीजमेंट पॉलिटिक्स की मानसिकता है, ये सही मानसिकता नहीं है।
आपको लगता है इस बार पश्चिम बंगाल में जिस तरह से राजनीति हो रही है उस पर बीजेपी की सीटें बढ़ेंगी कि घटेंगी, क्योंकि आप भी इस बार चुनाव मैदान में हैं?
हंड्रेड परसेंट बढ़ेगी, आप निश्चिंत रहिए। और पिछली बार भी जैसे लोग मतलब ये आकलन नहीं कर पाए कि अठारह सीट बीजेपी को मिले, मिलेगी पिछली बार, तो इस बार भी आकलन नहीं कर पाएंगे कितने सीट मिलेंगे।
शेख शाहजहां का वीडियो आया है, उनको अदालत ले जाते समय रो रहे हैं, संदेश खाली के आरोपी हैं, कैसे देखते हैं इसको?
मैं तृणमूल कांग्रेस के गुंडे लोगों को बोलूंगा ये वीडियो बार बार देखे, हजार बार देखे, तब उनको पता चलेगा कि सब जब सेंट्रल एजेंसी पकड़ती है तो जो ये बोल रहे थे ना हम बाघ है, टाइगर है संदेश खाली का, अब संदेश खाली का टाइगर तो बिल्ली बन गया, तो ऐसे बिल्ली बना के छोड़ती है। तो इसलिए टीएमसी के लीडर्स की बात सुनकर गुंडागर्दी मत करिए, डेमोक्रेसी में गुंडागर्दी की कोई स्थान नहीं है।
पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस आप पर आरोप लगाती है गुंडागर्दी करने का, सेंट्रल एजेंसी इस्तेमाल करके उनके नेताओं को परेशान करने का।
देखिए, पार्थ चटर्जी के गर्लफ्रेंड के पलंग के नीचे से नोटों की गड्डी मिली, इसमें मेरा क्या कसूर?
मैं अगर रखता तो अपने घर में रखता ना, उनके घर में नहीं थोड़ी रखता। तो वो लोग पैसा रखेंगे, चोरी करेंगे, नौकरियां बेची है, पच्चीस हजार लोगों की जिंदगी आफत में डाल दी ममता बनर्जी ने, अभी सबका नौकरी चला गया। पैसा लेके पांच हजार लोगों को बचाने के लिए बीस हजार लोगों को आग में झोंक दिया ममता बनर्जी ने। तो वो करेंगे तो सेंट्रल एजेंसी पकड़ेंगे क्या नहीं? तो पुलिस उठा दो आप, लोग बोलेंगे हम चोरी करेंगे, पुलिस नहीं पकड़ सकती हमें।
तृणमूल कांग्रेस कह रही है इस आंदोलन के पीछे बीजेपी का हाथ है।
अरे बीजेपी कहाँ आंदोलन कर रही है? बीजेपी तो आंदोलन नहीं कर रही है। ये तो जब से केसेस लड़ रहे, कौन केसेस लड़ रहा है, कौन वकील है, आप देख लीजिए सीपीएम के लोग वकील है, सीपीएम ने ही ये मामला किया था। बीजेपी का स्टैंड क्लियर है, जो राइटफुल वे से एग्जाम देके जिन, जिन्हों, जिनको जॉब मिला उनका जॉब रहना चाहिए था। ममता बनर्जी ने लिस्ट नहीं दिया इसलिए जॉब नहीं रहा। और बाकी पांच हजार के करीब जो खुद ब्रात्य बसु यहाँ पे एक्सेप्टेड कर चुकी है कि पांच हजार लोगों का ओएमआर शीट में गड़बड़ है, मतलब वो पैसा लेके नौकरी मिला दिया गया है उनको। उन पांच हजार लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, उनको जेल जाना चाहिए। और उससे भी ज्यादा वो तो आप सब्जी मंडी में अगर आलू बेचेंगे तो लोग आलू खरीदेगा ना, खरीदेंगे ना।
बड़ा दिलचस्प,
तो आप नौकरी बेचे हैं तो जो खरीदा उसका तो कसूर है, मैं समझता थोड़ा कसूर है, लेकिन जो बेचा उसका कसूर तो उससे ज्यादा है। तो इसलिए टीएमसी के जिन नेताओं ने बेचा और स्पेशली ममता बनर्जी जिन्होंने कैबिनेट डिसीजन लेके लोग सीट बढ़ाया, मतलब जो इलीगल काम है उसको लीगलाइज करने के लिए सीट बढ़ा दिया, उनको पकड़ना चाहिए सबसे पहले। उनको इसका दायभार लेते हुए, इनका जिम्मेदारी लेते हुए उनको रेजिग्नेशन देना चाहिए अपने पद से।
बड़ा दिलचस्प होगा मुकाबला इस बार। कैमरा पर्सन सूरज पांडे के साथ मनोज्ञा लोईवाल, दिनाजपुर, ABP news.